नमस्कार दोस्तों, मैं हूं सौरभ शर्मा और आप देख रहे हैं हमारे चैनल Haryana Update Daily news। बात करेंगे Rewari की बड़ी खबरों के बारे में, तो वीडियो को शुरू करते हैं। देखिए, सबसे पहले आपको बड़ी खबर बताई तो Rewari में अब इस जगह हुई थी बड़ी वारदात, लेकिन पुलिस नहीं लिख रही शिकायत। आप सभी को बता देता हूँ कि कुछ दिन पहले Rewari jaisalmer एनएच वहाँ पर स्थित टोल प्लाजा पर तोड़फोड़, फायरिंग और लूट की वारदात के मामले में अब दो राज्यों की पुलिस में सीमा विवाद हो गया है। आपको बता दूं 36 घंटे बाद भी ये नहीं सुलझ पाए। देखिए, कुछ दिन पहले न्यूज़ में बताया गया था कि एनएच के पास यहाँ पर जो Rewari jaisalmer एनएच है 11, वहाँ पर कुछ हमलावर आए थे। उन्होंने जो टोल प्लाजा है तो उससे लगभग 2 लाख रुपए लूट ले गए थे। और आपको बता देता हूँ कि हमले के अंदर टोल प्लाजा के लगभग 6 कर्मचारी घायल भी हो गए थे। इसमें एक कर्मचारी अभी भी अस्पताल में भर्ती है। आपको देखिए, मैं बताता हूँ कि पूरी वारदात वारदात के बाद जो राजस्थान की ओर से मांडण थाना पुलिस आई और हरियाणा की तरफ से Rewari जिले की कुंड चौकी पुलिस मौके पर पहुंची। दोनों राज्यों की जो पुलिस है उनमें वारदात स्थल को लेकर सीमा विवाद हो गया है। देखिए, कुंड चौकी पुलिस ने कह दिया था कि टोल प्लाजा का जो राजस्थान की सीमा में है, इसलिए मांडन थाना पुलिस ही कार्रवाई करेगी। मांडन थाना पुलिस ने ये कहा कि जो कुंड चौकी है उसके पाले में ये पड़ता है, तो इसलिए वो नहीं करेगी। हालांकि राजस्थान पुलिस का तर्क ये है कि वारदात स्थल कागजों की अगर बात करें तो हरियाणा में ही है, इस कारण 36 घंटे हो गए लेकिन अभी तक केस दर्ज नहीं किया है किसी ने भी और न ही हमलावरों का पता चला है। आपको बता देता हूँ कि दोनों ही राज्यों में एक तरीके से पुलिस के अंदर ये लगा हुआ है कि कौन से राज्य की पुलिस इस चीज़ को शिकायत दर्ज करेगी और फिर आगे काम करेगी। आपको ये भी बताता हूँ कि जो पहले बदमाशों ने टोल प्लाजा पर वारदात की और फिर कुछ दूर जाके हरियाणा की सीमा में भी गाड़ियों के शीशे तोड़े, इसलिए दोनों ही राज्यों में ये वारदात हुई है। कुंड चौकी पुलिस ने ये कहा कि उनके इलाके में कोई भी वारदात नहीं हुई। अब देखते हैं आगे क्या कार्रवाई होती है। इसका जल्द से जल्द निपटारा कीजिए करना होगा ताकि जो जल्द से जल्द आरोपितों को पकड़ा जाए। इसके बाद दूसरी बड़ी खबर आपको बता देता हूँ। देखिए, दूसरी बड़ी खबर है जो Rewari की दूसरी खबर है वो है ये है कि जो भारतीय प्रशासनिक सेवा के 2009 बैच के अधिकारी अशोक गर्ग, उन्होंने अपना पदभार संभाल लिया है और Rewari के नए डीसी वो होंगे। इससे पहले डीसी जो है वो हिसार में आयुक्त के पद पर कार्यरत थे। उन्होंने हरियाणा प्रदेश में कई जिलों में रहते हुए सरकार व प्रशासन को अपनी महत्वपूर्ण व उल्लेखनीय सेवा भी बताई है। आपको ये बता देता हूँ कि उन्होंने अब पदभार संभाल लिया और जल्द से जल्द वो कह रहे हैं कि मैं Rewari को मतलब चमका दूंगा, मतलब अच्छे कार्य करूंगा और प्रशासन की ओर से भी ये कहा गया है। इसके बाद अगली बड़ी खबर आपको बता देता हूँ मैं।
देखिए, माजरा एम्स, एम्स की रोजाना लगातार चर्चा में एम्स का जो विषय आ रहा है, इसके चलते जो मंत्री है वो कह रहे हैं कि जल्द से जल्द एम्स का निर्माण शुरू होगा। लेकिन देखिए अब किसानों ने क्या, किसानों ने कहा है कि पहले सरकार रजिस्ट्री करा ले, उसके बाद आराम से हमें पैसे दे दे। पहले रजिस्ट्री तो करा लो सरकार, ज़मीन पूरी हो जाने पर पैसे दे देना, ये वाक्य जो किसान भाई है वो कह रहे हैं। हालांकि देखिए इतना कहने के बाद भी अभी भी सरकार को जो बासठ एकड़ ज़मीन मिल रही है, इसको भी प्रशासन अपने नाम नहीं करा पा रहा। तो देखिए अगर वो नाम ही नहीं करा पा रहा तो कैसे एम्स का निर्माण जल्द से जल्द होगा। हालांकि जो मंत्री है वो लगातार कह रहे हैं कि एम्स का निर्माण जल्द से जल्द हो जाएगा। देखिए हम भी यही चाहते हैं, आप सभी लोग भी यही चाहते हैं कि एम्स का निर्माण जल्द से जल्द हो, इसलिए हम सरकार से यही कहना चाहेंगे कि जल्द से जल्द जो भी रजिस्ट्री का काम है सरकार करा ले, ताकि एम्स का निर्माण शुरू हो सके। Rewari की जितनी भी बड़ी खबरें हैं जानने के लिए आप चैनल को सब्सक्राइब जरूर कर लीजिए। उसके बाद आपको एक और बात मैं बता देता हूँ। देखिए 2017 में जो कुछ हम कह सकते हैं गवर्नमेंट हॉस्पिटल Rewari, वहाँ पर मल्टी स्पेशलिस्ट भवन की निर्माण किया गया था, लेकिन देखिए उसके जो खिड़कियों के जो शीशे हैं वो अब गिरकर टूटने लगे हैं। इसमें यह भी बताया गया कि जो बिल्डिंग है उसके पास ही लोगों का आना जाना लगा रहता है शव गृह होने के कारण। देखिए वहाँ पर शव गृह, इसलिए लोगों का परिजनों का आना जाना वहाँ पर लगा रहता है। इसके चलते एक बड़ा हादसा वहाँ पर हो सकता है, क्योंकि देखिए शीशे अगर किसी के ऊपर गिर जाए या लग जाए तो उससे काफ़ी नुकसान हो जाएगा। प्रशासन भी क्या कर रहा है, जो हम कह सकते हैं हॉस्पिटल वाले भी क्या कर रहे हैं, लकड़ी वगैरह का फट्टा लगा के टाइम पास मतलब कर रहे हैं। लेकिन अगर वो वहाँ पर हादसा होगा तो उसकी जिम्मेदारी किसकी होगी, इस बारे में भी सोचना चाहिए। आपको बता देता हूँ कि मैं शीशे से टूटने से लोगों को नुकसान हो सकता है, इसलिए ये पूरी न्यूज़ मैंने आपको बताई। और Rewari की जितनी भी बड़ी खबरें जानने के लिए आप चैनल को सब्सक्राइब जरूर कर लीजिए। रोजाना आपको Rewari की बड़ी खबरें हमारे चैनल पर मिलेंगी। इसी के साथ धन्यवाद।